हेलो एवरीवन, तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरी फेवरेट स्वीट कलाकंद। मुझे लगता है कलाकंद एक ऐसी स्वीट है जो हर किसी को पसंद आती है, लेकिन क्या आपने Mango Kalakand खाया है? अगर नहीं खाया है तो ये रेसिपी देखने के बाद एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। वैसे भी मैंगो का सीज़न ख़त्म ही हो गया है, तो लास्ट ही है अभी मैंगो, इसके बाद इतने स्वीट मैंगो तो नहीं मिलने वाले हैं। इस स्वीट को बनाने के लिए मैंने दो मैंगो लिए हैं और यहाँ पर मैं फ्रेश कोकोनट ले रही हूँ। इसे भी हम तोड़ के अच्छे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। सबसे अच्छी बात है ये सिर्फ चार इंग्रेडिएंट से मिलके बन जाएगी और बहुत टेस्टी बनके तैयार होती है। तो आप लोग इसे ज़रूर एक बार तो ट्राई करिएगा। यहाँ हम कोकोनट के ऊपर की स्किन निकाल देंगे और उसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो वो मैंने एक कप लिया है और यहाँ पर एक कप ही कटा हुआ मैंगो लिए हैं और इसमें एक कप मिल्क मैंने ऐड किया है, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड किया है और आप देख सकते हैं बाकी का भी मैंने डाल दिया है। तो अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे इसको। उसके बाद हम थोड़ा सा घी डाल के कढ़ाई में और इसको ऐड करेंगे और इसको कुक करना है अच्छे से। अब हम इसमें आधा कप शक्कर ऐड करेंगे। जब तक ये थिक होगा हम छेना बना लेते हैं। छेना बनाने के लिए मैंने आधा लीटर मिल्क लिया है, आधा चम्मच ही विनेगर डाल के मिल्क को फाड़ लिया है और इसे हम थोड़ा पानी से वॉश कर देंगे। उसके बाद इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो पूरा हम निकाल देंगे। आप देख सकते हैं जब पूरा पानी निकल जाए तो हथेलियों की मदद से इसे सॉफ्ट कर लेना है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रही हूँ, बिल्कुल ऐसे ही आपको करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हो गया है। बस इसको अब हम इसमें ऐड कर देंगे और चार से पाँच मिनट और लगेगा और ये अच्छे से थिक हो जाएगा। तो बस यहाँ पर ये हो गया है, हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो अब हम जिसमें सेट करेंगे उसमें हमें थोड़ा सा घी लगाना है। आप चाहे तो प्लेट में भी कर सकते हैं। अभी ये गर्म है तो थोड़ा ठंडा होने के बाद आप इसे फ्रिज में रख दीजिए एक से दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा इलायची पाउडर और थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं, ऊपर से ऐसे गार्निश कर दिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है। अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे। तो यहाँ पर फ्रिज में रखे हुए एक से दो घंटे हो गए हैं, तो अब हम देख लेते हैं। वैसे तो ये कलाकंद है ना, तो बहुत सॉफ्ट ही रहता है, ऐसे बहुत ज़्यादा कड़ा तो नहीं होता है और खाने में भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा रहता है। तो आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि इससे पहले आपने Mango Kalakand खाया है कि नहीं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो फॉलो एंड सब्सक्राइब करें फेसबुक, इंस्टा और यूट्यूब पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।